नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। दोस्तों, गिलोय को बहुगुणकारी औषधि कहा जाता है। इसका एक नाम अमृता भी है। मतलब अगर पृथ्वी पर कहीं अमृत है तो वह गिलोय में है। दोस्तों, Ayurveda में कड़वे स्वाद वाली गिलोय को कई बीमारियों के इलाज में कारगर जड़ी बूटी माना गया है। आमतौर पर गिलोय को जूस, काढ़ा, पाउडर या गिलोय वटी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। आज हम आपको गिलोय के कुछ ऐसे फायदों के बारे में बताएंगे जिसे जानकर आप अपने शरीर को पूर्णतया स्वस्थ रख सकते हैं। पहला है, रोग प्रतिरोधक की क्षमता बढ़ाने में बहुत ही मददगार होता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट तत्व शरीर से विषैले पदार्थ निकाल देते हैं, खून को साफ करते हैं और शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं। गिलोय की चार से छः इंच लंबी डंडी छील लें और आधा पानी मिलाकर मिक्सी में पीस लें। छान कर एक चम्मच शहद मिलाकर सुबह खाली पेट पिएं। यह आपकी इम्यूनिटी को बहुत हद तक बूस्ट करेगा। अगला है सर्दी, जुकाम और बुखार को भगाने वाला। इस मौसम में होने वाले डेंगू, मलेरिया जैसे बुखार के कारण ब्लड प्लेटलेट्स कम होने और रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होने पर गिलोय का सेवन मददगार है। एक कप पानी में चार पाँच इंच लंबी गिलोय की डंडी कूट कर डालें। पानी आधा रह जाने पर बने काढ़े में शहद मिलाकर पीने से बार-बार होने वाला बुखार ठीक हो जाता है। प्लेटलेट्स कम होने पर गिलोय और एलोवेरा के रस को मिलाकर सेवन करना बहुत ही असरकारक है। सर्दी जुकाम में भी गिलोय का काढ़ा पीने से आराम मिलता है। छः इंच लंबी गिलोय की डंडी पीसकर पानी मिलाकर काढ़ा बनाएं। पिसी काली मिर्च डालकर इस काढ़े का सेवन करें। आपका सर्दी जुकाम बहुत जल्द दूर हो जाएगा। अगला है टाइप टू डायबिटीज में भी असरदार। हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट होने के कारण गिलोय ब्लड शुगर लेवल को बहुत कम करती है। लौंग, अदरक, तुलसी मिलाकर बने गिलोय का काढ़ा पिएं। यह बहुत हद तक टाइप टू डायबिटीज में असरकारक है। अगला है अस्थमा में भी आराम देती है। आजकल के बदलते मौसम और सर्दियों में अस्थमा के मरीजों के लिए गिलोय बहुत ही फायदेमंद है। नियमित रूप से गिलोय की डंडी चबाएं या उसका जू, या उसका जूस पिएं। अगला है अर्थराइटिस के दर्द में राहत। गिलोय का पाउडर दूध के साथ दो तीन बार सेवन करने से गठिया में लाभ मिलता है। एक चम्मच गिलोय का रस और त्रिफला को आधा कप पानी में मिलाकर सुबह शाम भोजन के बाद पिएं। रस में अदरक का रस भी मिला सकते हैं। एक चम्मच गिलोय के चूर्ण को घी के साथ लें। अरंडी या कैस्टर ऑयल के साथ मिलाकर जोड़ों पर भी लगा सकते हैं। यह बहुत ही फायदेमंद होता है। अगला है पाचन समस्याओं को भी दूर करें।
इसके नियमित सेवन से पाचन प्रक्रिया सुचारू रूप से चलने में मदद मिलती है। कब्ज जैसी पेट की बीमारी में राहत मिलती है। कब्ज होने पर एक चौथाई कप गिलोय के रस में गुड़ मिलाकर पिएं, बहुत जल्द आराम मिलेगा। एनीमिया में भी प्रभावी। गिलोय खून की कमी के कारण लाल रक्त कणिकाओं की संख्या बढ़ाने में सहायक है, जिसमें एनीमिया और उससे होने वाली थकान, कमजोरी दूर होती है। रोजाना सुबह शाम गिलोय का रस घी, मिश्री या शहद के साथ मिलाकर लें, आपकी एनीमिया की समस्या दूर हो जाएगी। पीलिया होने पर एक चम्मच गिलोय का चूर्ण काली मिर्च या त्रिफला के साथ एक चम्मच चूर्ण में एक चम्मच शहद मिलाकर चाटना बहुत ही लाभकारी है। गिलोय के एक चम्मच ताज़ा रस को एक गिलास लस्सी में मिलाकर पिएं। अगला है, तनाव को कम करने का काम करती है। गिलोय एस्ट्रोजन का काम करती है और मानसिक तनाव या एंजाइटी के स्तर को कम करती है। इसके नियमित सेवन से मस्तिष्क की कार्यप्रणाली दुरुस्त रहती है और एकाग्रता बढ़ती है। अगर आप मोटापे से परेशान हैं तो गिलोय का नियमित सेवन करें। गिलोय शरीर के मेटाबॉलिज्म को सुचारू रूप से चलाने में मदद करता है, जिससे पाचन शक्ति बढ़ती है और शरीर में अतिरिक्त फैट कम होता है। एक चम्मच गिलोय और त्रिफला पाउडर सुबह शाम शहद के साथ लें। दिन में एक बार गिलोय, हरड़, बहेड़, शिलाजीत और आंवला मिलाकर काढ़ा पिएं। यह आपके मोटापे के लिए बहुत लाभकारी है। अगला है, त्वचा बालों का बहुत ही अच्छे से ख्याल रखता है गिलोय। एंटी एजिंग गुणों के कारण गिलोय के नियमित सेवन से त्वचा में निखार आता है, दाग धब्बे दूर होते हैं। गिलोय की पत्तियों को पीसकर पेस्ट में अरंडी या नीम का थोड़ा सा तेल गर्म करके मिलाएं। गिलोय का तेल थोड़े से दूध में मिलाकर हल्का गर्म करें। इसे फटी त्वचा पर लगाने से त्वचा कोमल और साफ हो जाती है। इस पेस्ट को त्वचा पर लगाएं। बालों में रूसी, बाल झड़ने या सिर की त्वचा की समस्याएं दूर हो जाती हैं।